Welcome दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं S S W versus S T W के दरमियान में जो ये टी ट्वेंटी मैच होने वाला है। इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे और आपको बताएंगे दोस्तों SS W और ST W के टीम ने जो अभी तक इस सीरीज के मैचेस खेले हैं इसमें कौन से खिलाड़ी लगातार ओपन करते हुए नजर आ रही दोस्तों, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी कर रही है, जितने भी प्लेयर्स हैं सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि कौन से बॉलर कंप्लीट चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, कैप्टनसी के लिए किसको लेना सही रहेगा, वाइस कैप्टनसी के लिए किसे आप ट्राई कर सकते हैं। सारे खिलाड़ियों का बेस्ट इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। बस आपको क्या करना है, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है दोस्तों, ताकि इस वीडियो के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपको मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, आप इस पर क्लिक कर दे। फिर यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी आप लोग सिलेक्ट कर लेना ताकि आने वाले मैचेस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। दोस्तों अगर स्टेट्स पसंद आते हैं तो वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और जिसने भी हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं करा है, जितने भी हमारे नए यूजर जुड़े हैं दोस्तों, एक बार हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर ले। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे आप इस पे क्लिक करोगे हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों इस ग्रुप में अगर आप देखोगे तो करीब यहाँ पे चालीस हज़ार से भी अधिक यूजर ने ज्वाइन कर लिया है, तो आपको भी कर लेना चाहिए क्योंकि लाइनअप के बाद हमारा फाइनल टीम यहीं पे शेयर कर दिया जाता है, प्लेइंग इलेवन के साथ टॉस का अपडेट भी दे दिया जाएगा। तो इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स वाला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, जल्दी से क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर लें। बाकी चलिए हम लोग मैच के बारे में बात करते हैं दोस्तों। ये जो मैच है ना, ये हरो पार्क ग्राउंड पे ये मुकाबला होगा। और यहाँ का अगर आप पिच देखोगे तो दोनों ही डिपार्टमेंट को सपोर्ट मिल रहा है, बैट्समैन बॉलर्स दोनों ही सब यहाँ पे काफ़ी बढ़िया सपोर्ट मिल रहा है दोस्तों। बैलेंस पिच है, अगर ये कहना गलत नहीं रहेगा, बैलेंस पिच है। यहाँ पे बल्लेबाज कुछ ऐसे रहेंगे जो काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं इस ग्राउंड पे और पिच को समझ रहे हैं दोस्तों। और कुछ बॉलर्स भी यहाँ पे ऐसे हैं जो डेथ ओवर पे बॉलिंग करने के लिए आते हैं और अच्छे विकेट निकाल रहे हैं, तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा वीडियो में। चलिए SS W के टीम के पहले बात कर लेते हैं। देखो SS W के टीम ने इस टूर्नामेंट के दस मैचेस अभी तक खेल चुके हैं, जिसमें से चार मैचेस में वन कराया दोस्तों और छः मैचेस अगर आप देखेंगे तो लॉस करते हुए यहाँ पे आए हैं। लेकिन वहीं अगर बात करेंगे ST W के टीम के बारे में तो ST W के टीम ने अभी तक इस सीरीज के आठ मैचेस खेले हैं, जिसमें से दो मैचेस यहाँ पे वन करा है, छः मैच लॉस करते हुए दिखे हैं। लास्ट मैच अवॉर्डेड रहा है, यानी थोड़ा अगर आप देखोगे तो यहाँ पे SS W थोड़े ज़्यादा स्ट्रांग रहेंगे, तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखना। इस टीम से अगर आप चाहें तो मैक्सिमम खिलाड़ियों को ले सकते हैं, जो ज़्यादा टीम यहाँ पे इस टीम ने ज़्यादा मैचेस यहाँ पे वन करा है, तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखना। बाकी चलिए SS W के टीम के बारे में बात करते हैं। देखो SS W के टीम की तरफ से आपको विकेट कीपर में यहाँ पे गए यहाँ पे एल्सा हैली खेलते हुए नजर आएंगे, जो टीम के बहुत ही बढ़िया खिलाड़ी है दोस्तों। विकेट कीपिंग में नजर आएंगे, टीम का ओपनर बल्लेबाज है। पहले मैच में सत्तावन रन, फिर तीन रन, फिर चौदह रन, फिर पाँच रन, फिर एक, फिर चौरानवे रन। बहुत अच्छे प्लेयर है और पूरे इस टूर्नामेंट में देखोगे तो दो सौ सात रन अभी तक बनाए हैं। बहुत अच्छे प्लेयर है, इनको अपनी टीम में हम लोग लेते हुए चलेंगे।
बाकी अगर आप देखोगे शेफाली वर्मा के बारे में, ये टीम के ओपन करेंगे। पहले मैच में आठ रन, फिर यहाँ पे संतावन रन, फिर यहाँ पे फ्लॉप रन लगातार मैच में। और इसी प्रकार पूरे सीरीज में देखोगे तो 156 रन इन्होंने बनाए हुए हैं। तो दोनों ही दोनों खिलाड़ी बहुत अच्छा प्लेयर रहने वाला अपने टीम में हम लोग पिक करते हुए चलेंगे। बाकी अगर आप देखोगे गार्डनर के बारे में दोस्तों, तो यहाँ पे गार्डनर का स्टेट्स देख सकते हैं, जो टीम का फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करती है। पहले मैच में सात रन, फिर तीन रन बना के एक विकेट निकाले, फिर इकतीस रन बना के दो विकेट, फिर सात रन बनाए इसे विकेट नहीं मिला है, फिर दो विकेट निकाले दोस्तों, फिर एक विकेट, फिर यहाँ पे फिफ्टी रन, मतलब बड़े पारी खेल सकते हैं। एटी रन जैसे बड़े स्कोर करा है इन्होंने, तो ये भी अच्छे खिलाड़ी है। पूरे टूर्नामेंट में देखोगे तो वन नाइन्टी सेवन रन बना के सात विकेट चटकाए, चार ओवर तक गेंदबाजी भी करती है, तो इनको भी अपने टीम में लेते हुए चलो, आपके लिए बेस्ट पिक रहेगा दोस्तों। बाकी अगर आप देखोगे पेरी के बारे में तो टीम के कैप्टन है। टीम के सेकेंड राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए पहले मैच में सात रन बनाए थे, विकेट नहीं निकाल पाए हैं। फिर सत्ताईस रन बना के दो विकेट, फिर चालीस रन बनाए, इसे विकेट नहीं मिला, फिर पचास रन, फिर अट्ठाईस रन। तो ये भी टीम के कैप्टन है, बहुत बढ़िया अभी तक खेली पूरे टूर्नामेंट में देखोगे तो दो सौ सत्तर रन बना के पाँच विकेट अपने नाम की है। बहुत अच्छे प्लेयर है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी आप इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग की जो चार खिलाड़ी देख रहे हैं, इन चारों को अपनी टीम में पिक करते हुए चलो। बाकी अगर आप देखोगे यहाँ पे निकोले वाल्टन के बारे में दोस्तों, इन्होंने पूरे टूर्नामेंट में वन नाइन्टी फोर रन बना के सात विकेट अपने नाम किए हैं, चार ओवर तक गेंदबाजी करते हैं। पहले मैच में सात रन बनाए थे, विकेट नहीं मिला है, फिर सत्रह रन बना के दो विकेट, फिर आठ रन बनाए, इस पर विकेट नहीं मिला है, फिर अड़तीस रन बनाए। देखो अच्छे प्लेयर, इनको ड्रॉप मत करना दोस्तों। बाकी अगर देखोगे एंगला के बारे में तो पहले मैच में तीन रन, फिर यहाँ पे चार रन, फिर छः रन, फिर ग्यारह। देखो इनका स्टेट्स ना मुझे कुछ खास नहीं लग रहा है दोस्तों। चार नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं, इनको अगर आप चाहें तो ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी राधा यादव की बात करते हैं तो पहले मैच में दो विकेट, फिर दो विकेट, फिर फ्लॉप रहा, फिर एक विकेट, फिर यहाँ पे एक विकेट निकाले हैं। बहुत अच्छे प्लेयर है, अच्छे बॉलिंग कर रहे हैं, चार ओवर तक बॉलिंग करती है और पूरे टूर्नामेंट में तीस रन बना के दस विकेट अपने नाम की है, तो इनको बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना। बाकी अगर आप देखोगे ब्राउन के बारे में तो पहले मैच में फ्लॉप, फिर यहाँ पे दो विकेट, फिर फ्लॉप रहे लगातार मैच में देख सकते हैं। और पूरे सीरीज में देखोगे तो सिक्सटी सेवन रन बना के सात विकेट अपने नाम किए थे, ये भी बहुत अच्छे गेंदबाज है, इनको अपने टीम में आप ले सकते हैं। बाकी इनको ड्रॉप करो, इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं। स्टेला कैम्पबेल की बात करते हैं तो पहले मैच में फ्लॉप, दूसरे मैच में फ्लॉप रहा, फिर कंटिन्यू विकेट निकाल रहे हैं और पूरे सीरीज में तीन रन बना के चार विकेट अपने नाम के। देखो इनको चाहे आप ड्रॉप कर सकते हैं दोस्तों। देखो प्लेयर बढ़िया है, बॉलिंग तो कर रहे हैं यहाँ पे कंप्लीट ओवर, लेकिन गेंदबाजी ना इनका कुछ खास रहा नहीं इस इस, इस टूर्नामेंट में। चार विकेट अभी तक पूरे टूर्नामेंट में निकाली हुई है। बाकी लॉरेन की बात करते हैं तो पूरी सीरीज में अट्ठारह रन बना के सात विकेट निकाले। देखो ये ज़्यादा मैचेस खेली नहीं है। पहले मैच फ्लॉप, फिर यहाँ पे चौदह रन बना के एक विकेट, फिर यहाँ पे दो विकेट, फिर यहाँ पे एक विकेट, फिर यहाँ पे तेरह, यहाँ पे तीन विकेट निकाले, सोलह रन खर्च करते हुए पूरे यहाँ पे चार ओवर की गेंदबाजी में। ये अच्छी गेंदबाजी करेंगे, इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं, जो गेंदबाजी बहुत ही बेहतरीन करेंगे दोस्तों, इनको ड्रॉप मत करना। और लास्ट जो खिलाड़ी एमा को आप ड्रॉप करते हुए जा सकते हैं, जो एक ही मैच के लिए दो ओवर तक गेंदबाजी की विकेट यहाँ पे नहीं निकाल पाई है।
तो ये आप स्टेट्स देख लो दोस्तों, ये जो है ना ये SS W का स्टेट्स है, लेकिन ST W की बात करते हैं दोस्तों तो ST W के टीम ने जो अभी तक इस सीरीज के आठ मैचेस खेली है। देखो इस टीम के तरफ से आपको यहाँ पे स्मृति मंधाना ओपन करते हुए देखिए पहले मैच में चार रन उन्होंने बनाए हुए, फिर यहाँ पे नौ रन, फिर तीन रन, फिर सिक्सटी फोर रन, पूरे सीरीज में देखोगे तो एक सौ सतहत्तर रन उन्होंने बनाए हुई है। तो इनको अपने टीम में ट्राई करते हुए चलो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा। बाकी यहाँ पे अगर आप देखोगे समय जॉनसन के बारे में दोस्तों, इन्होंने पूरे इस टूर्नामेंट में थर्टी वन बना के छः विकेट अपने नाम की है। इनको अपने टीम में ले सकते हैं, जो कि लास्ट मैच दो विकेट फिर फ्लॉप रही है, फिर एक विकेट फिर यहाँ पे फ्लॉप रही, एक विकेट निकाली है, तो इनको भी अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग के जो दो खिलाड़ी है बहुत अच्छे प्लेयर रहेगा दोस्तों। बाकी अगर आप देखोगे यहाँ पे लिटफील्ड के बारे में दोस्तों, यहाँ पे फॉबी लिटफील्ड के बारे में देखिए बहुत अच्छे बॉलर है, यहाँ पे प्लेयर है, अच्छे खासे बैटिंग कर रहे हैं, बॉलिंग करते हुए नजर नहीं आएंगे, माफ करना। बाकी यहाँ पे फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए पहले मैच में सोलह रन, फिर चौबीस रन, फिर फ्लॉप रही है, फिर यहाँ पे चौदह, फिर यहाँ पे फोर्टी नाइन रन, फिर इकतीस रन, फिर चालीस, फिर चालीस रन बनाई हुई है। तो स्टार्टिंग के तीन खिलाड़ी आपके लिए बेस्ट रहेगा। बाकी इनको ड्रॉप करेंगे दोस्तों, टीम का सेकेंड राउंड का बल्लेबाज है, पहले मैच में थर्टी एट रन, फिर पाँच रन, फिर यहाँ पे तीन रन, फिर दस रन। इनका स्टेट्स मुझे कुछ खास नहीं लग रहा है। बाकी अगर आप देखोगे अनिका के बारे में तो पहले मैच में तेईस रन, फिर यहाँ पे फ्लॉप रही है, फिर इक्कीस रन, और पूरे सीरीज में अगर आप देखोगे तो अट्ठावन रन इन्होंने बनाए हुए है। दीप्ति शर्मा की बात करते हैं तो पहले मैच में चार रन बना के एक विकेट, फिर बीस रन बनाए, इसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर चवालीस रन बना के एक विकेट, फिर तेईस रन बना के एक विकेट, और इसी प्रकार पूरे इस टूर्नामेंट में देखोगे तो वन फिफ्टी टू रन बना के दस विकेट अपने नाम की है। बहुत अच्छे गेंदबाजी करेंगे, इनको अपने टीम में लेते हुए चलेंगे। मिडिल का बैट्समैन है, गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों करेंगे, तो आप चाहे तो वाइस कैप्टनसी के लिए भी ले सकते हैं। बाकी अगर बात करेंगे यहाँ पे गाइस अन्ना के बारे में, अन्ना गिलंटन के बारे में दोस्तों टीम के कैप्टन है। पहले मैच बैटिंग से फ्लॉप, बॉलिंग से एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर एक विकेट, और इसी प्रकार पूरे सीरीज में देखोगे तो चालीस रन बना के ग्यारह विकेट अपने नाम की है। बहुत अच्छे बॉलिंग कर रही है दोस्तों, इनको एज ए बॉलर बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना, टीम के मेन गेंदबाज है। लॉरेन स्मिथ की बात करते हैं दोस्तों, पूरी सीरीज में देखोगे तो थर्टी सेवन रन बना के चार विकेट अपने नाम की है। पहले मैच में दो विकेट, फिर फ्लॉप रही है, फिर एक विकेट, फिर लगातार फ्लॉप रही है। देखो इनको मेरे हिसाब से फिलहाल ड्रॉप करो, क्योंकि इनसे बेटर भी खिलाड़ी आगे, आगे आपको देखने को मिलेगा। वंग की बात करते हैं, इसी वंग के बारे में पहले मैच में फ्लॉप रही है, फिर चार रन बना के एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर यहाँ पे फ्लॉप रही है, फिर लगातार विकेट निकाली है। इनको अपने टीम में चाहे तो ले सकते हैं। गेंदबाजी ना ये आपको दो से तीन ओवर तक गेंदबाजी करते हुए देखेगी, लेकिन गेंदबाजी बेहतरीन कराई इन्होंने। लास्ट मैच में फोर्टी थ्री रन बनाई हुई है, अगर आप चाहें तो जीएल में आप इनको ले सकते हैं। बाकी समंथा बेट्स की बात करते हैं दोस्तों, पहले मैच में एक विकेट निकाली, फिर फ्लॉप रही है, फिर एक विकेट, फिर एक विकेट निकाले। पूरे सीरीज में अभी तक छः विकेट मिला इनको चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए। बाकी विल्सन की बात करते हैं, पहले मैच में पंद्रह रन, फिर यहाँ पे फ्लॉप रही है, फिर छः रन, फिफ्टी थ्री रन, फिर यहाँ पे तीन रन, चार रन, फिर यहाँ पे बयालीस रन बनाई हुई है। और पूरे सीरीज में देखोगे तो वन ट्वेंटी वन रन अभी तक किया हुआ है, तो इनको अपने टीम में ले सकते हैं। बाकी कैटी पीटरसन की बात करते हैं, पहले मैच में फ्लॉप, फिर एक विकेट निकाली है, देख सकते हैं। इनको चाहो तो आप ड्रॉप कर सकते हो, ज़्यादा मैचेस नहीं खेले इन्होंने, तो इनको हम लोग ड्रॉप करते हुए चलेंगे। तो दोस्तों ये डिटेल्स आप देख लो, बैटिंग ऑर्डर ना आपको कुछ इसी प्रकार ही देखने को मिलेगा इस मैच में भी। बाकी दोस्तों लाइनअप के बाद कोई अगर नई खिलाड़ी खेलती है यहाँ पे इस मैच में बाकी मैं प्लेइंग इलेवन और टॉस का भी अपडेट टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, तो टेलीग्राम ग्रुप को जल्दी से ज्वाइन कर लो। इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर आगे बढ़ते हैं भाइयों। लेकिन जिसने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, लाइक और सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर करना। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखोगे ए हली हाई इंपॉर्टेंट रहने वाला है, जो टीम के टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी कर रही है, इनको अपनी टीम में ट्राई करेंगे। देखो टी विल्सन को अगर आप चाहें तो इनको ट्राई कर सकते हैं ST W के टीम की तरफ से, ये भी आपके लिए बेस्ट बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। अगर आप इनको जीएल में लोगे ना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। स्मॉल लीग के लिए अगर आप देखेंगे तो ए हली सबसे बेस्ट रहने वाली है। बाकी बैटिंग की बात करेंगे तो तीन बैट्समैन को मैंने ट्राई कर रखा है। एस मंदना जो कि ST W की टीम की तरफ से ये बहुत अच्छे प्लेयर है। एस वर्मा को ट्राई करेंगे दोस्तों, अगर आप देखेंगे ST W की टीम की तरफ से ये भी शानदार ऑप्शन रहने वाला है। इन तीनों को अपने टीम में ट्राई करते हुए चलेंगे। बाकी का अगर स्टेट्स देखोगे तो कुछ खास रहा नहीं है, इस वजह से मैं ड्रॉप करूंगा। लेकिन ऑलराउंडर की बात करेंगे तो तीन ऑलराउंडर को मैंने ट्राई कर रखा है। ई पेरी जो है वो SS W के टीम की तरफ से बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हुए दिखेगी दोस्तों। SS W के टीम की तरफ से ये बेस्ट रहने वाला है। बाकी डी शर्मा को मैं ट्राई करूंगा, लेकिन क्रेडिट प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा यहाँ पे दिक्कत कर रहा है इस मैच में। देखो एन वेल्डन की बात करते हैं ना, ये बहुत अच्छे प्लेयर है। मैंने पहले कहा था बैटिंग के साथ साथ ये भी बॉलिंग से पॉइंट्स देंगी, और मैंने पहले कहा था कि इनको ट्राई करते हुए चलेंगे स्टेट्स बताते वक्त, लेकिन क्रेडिट की वजह से इनको नहीं ले पा रहे हैं। सेम यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये भी इंपॉर्टेंट रहने वाले, लेकिन क्रेडिट की प्रॉब्लम को इस वजह से इनको नहीं ले पा रहे इन दोनों को। अगर दोस्तों आप यहाँ पे एक अलग कॉम्बिनेशन बनाना चाहते हैं और इनके जगह पे अगर आप इन दोनों में से किसी को ट्राई कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट कॉम्बिनेशन रहेगा। याद रखना लाइनअप के बाद ना अगर कोई बड़े खिलाड़ी नहीं खेलते जिनका क्रेडिट हाई है तो मैं एक और बेस्ट कॉम्बिनेशन आपको पेश करूंगा टेलीग्राम ग्रुप में आपके सामने। तो टेलीग्राम ग्रुप को मिस मत करना दोस्तों। लाइनअप के बाद इनको लेने का मैं बहुत कोशिश करूंगा। लेकिन बॉलिंग की बात करेंगे तो चार बॉलर को मैंने ट्राई कर रखा है। ST W के टीम की तरफ से ये मेन गेंदबाज है दोस्तों। SS W के टीम की तरफ से ये दोनों के दोनों आपको कंप्लीट ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। बाकी एम ब्राउन भी टीम के काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है, तो इनको बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना। मैंने चारों इंपॉर्टेंट बॉलर को अपनी टीम में ट्राई कर रखा है। बाकी कैप्टनसी के लिए दोस्तों मैं इनको अपने टीम में ट्राई करना और वाइस कैप्टनसी के लिए डी शर्मा के साथ जा रहे हैं। बाकी चॉइस आपके पास है, अगर आप चाहें तो ई पेरी को भी आप ले सकते हैं वाइस कैप्टनसी के लिए। तो दोस्तों इस टीम को फिलहाल आप सेव कर लो और यहाँ पे लाइनअप के बाद अगर कोई भी चेंजेस होता है तो मैं टीम आपको अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, जिसने ज्वाइन कर लिया है सही दोस्तों, जिसने नहीं कराया ना इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, तो जल्दी से क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर लेना। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।